दोस्तो 8 दिसम्मर को यूनियन मिनिस्टर जोतिर रादित्य सिंध्या जी के द्वारा वनदे 12 ट्रेन को लेके एक बहुत भी जानाउस्मेंट की है जिसके बारे में हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे लेकिन सबसे पहले यूनियन मिनिस्टर जी के द्वारा बताया गया कि 2013-14 में जो रेलवे सेक्टर के लिए एक साल का बजट अनाउंस किया गया था वो केवल 29,000 करोड था लेकिन उन्होंने बताया कि 2023 में जो इंडियन रेलवे सेक्टर का बजट है वो 2,40,000 करोड रुपे अनाउंस किया गया है और उन्होंने बताया कि ये बजट पिछले 9 सालों में 9 गुना ज़्यादा बढ़ा दिया गया है इसके बाद जोतिरा दित्य सिंद्य जी ने बताया कि करंटली इंडिया के अंदर 10 लाग करोड के कैपिडल एक्स्पिंडिचर प्रोजेक्ट के उपर काम किया जा रहा है इसके अलावा उन्होंने बताया कि जम्मू कस्मीर और Nord East के जो स्टेट है वहाँपर डेवल्ल्लमेंट काफी ज़ादा कम देखने को मिलता है पर अब जम्मू कस्मीर और नॉर्थ इस्ट के स्टेट में डेवल्ल्लमेंट काफी तेजी से किया जा रहा है उसके बाद उन्होंने बताये कि करेंटली इंडिया के अंदर 34 वंदे बारे ट्रेन को पट्री पर चलाया जा रहा है लेकिन 8 दिसंबर को जोतिरा जित्य सिंद्या जी के द्वारा ये अनौंस किया गया कि अब आपको इंडियन रेलवेस सेक्टर में टोटल 4500 नई वंदे बारे ट्रेन देखने को मिलने वाली है क्योंकि इंडियन रेलवेस का ये टारगेट है कि 2047 तक इंडियन रेलवेस सेक्टर में टोटल 4500 वंदे बारे ट्रेन को पट्री पर चलाया जाएगा इसके अलावा उन्होंने बताया कि आने वाले तीन सालों के अंदर लोगों के लिए बुलेट ट्रेन को भी operational कर दिया जाएगा यानि कि इंडिया की पहली बुलेट ट्रेन हमें आने वाले तीन सालों में पट्री पर दूरती भी दिखेगी और अगर बात करें ट्रेक्स यानि की पट्रियों के बारे में तो जोती राजितिय सिंद्या जी के द्वारा बताया गया कि 2014 से लेकर अभी तक NDA गोर्मेंट के द्वारा टोटल 35,871 किलोमेटर लंबे नए ट्रेक्स को बिचाया गया है तो वैल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही I hope you like the video तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में जब तक के लिए जाहिन